आज दिल्ली के हिमाल्य पबलिक स्कूल रोहिनी में समाजिक संस्था सबका आसरा द्वारा निशुलक स्वास्थे जांच शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें सैकडों लोगों ने इसका लाब लिया। जाच में मेदानता अस्पताल एवं सरोज अस्पताल के विशेशग्य डॉक्टरों की टीम ने भाग लेकर विभिन प्रकार की बिमारियों के जाच कर उचिस सला भी दी। जिसके बाद आज ये स्वास्थ शिविर सफलता पूर्वक लगाया जा सका। वो धन्यवाता और बधाई का पात रहें। क्योंकि स्वास्थ और उसका इलाज करना आज सामान ने बस के बाहर का हुआ है। आयुर्वेदिक, एलोपेथी, भारत की पुरातन परंपरा का यहां अच्छा समन्वाय करके सभी को नुश्विल का स्वास्थ सुविधा जो उपलब्द कराई है। सब का आस्रा यह सवस्था को मैं साधुवाद देता हूँ। स्रिमती अर्चना सिंगल जी ने मुझे बुलाया और यह अच्छा सभागेशाली पसंग देखने का अनुभों मिला। बहुत बहुत धन्या। सवस्था यह आस्रा काम कर रही है। आप लोगों को लाव ले रहे हैं। मैंने भी टेस्ट करा हैं। और यह संस्था बहुत इच्छा कारेकर आगे चाना। आमजन उन टेस्टों को कराने से बचते हैं। तो इन टेम्पों के माध्धम से हम उने वो विशेश सुधायां के देते हैं। दूसरी चीज़ है कि हम लोग जब तक बिल्कुल लाचार ना हो जाएं। विस्तर पे ना पड़ जाएं। तब तक हम डॉक्टर के पास नहीं जाते। इन केम्पों के माध्धम से हम थोड़ा सा प्रोएक्टिव होके अपने स्वास के बारे में प्रिवेंटिव हेल्थ केर के बारे में भी सोच सकते हैं। और वो सुधाय होती हैं। आपको मैं बताऊं कि आज भी हमारे केम्प में कितने ही ऐसे हमारे भाई बंदू मिले। जिनको यह पता ही नहीं था कि उनको शुगर है या उनको ब्लड प्रेशर है तो और ब्लड प्रेशर और शुगर यह सारी विमारियों की जड़़। शरीर में जो भी रोग होंगे वो यहीं से शुरुवात होते हैं। तो एक बहुत अच्छा यह पिछले 20-25 वर्षों से हम यह आयोजित करते आ रहे हैं। इस वेन्यू का अगर मैं बताओं तो इस वेन्यू पे भी हमारा यह दूसरा प्रेयोग है। पहले पहला जो हमारा ऐसा प्रयास था उसमें 700 पेशिंस ने वो कराया था। और आज की दिन हम उनको दवायां भी कोशिश कर रहे हैं कि हम प्रयोफ पाउस दिल वापा हैं। इसके अलावा जैसे फिजियो थेरापिस्ट हैं। तो यहां जो आज वो सुविधा दे रहे हैं वो तो गही रहें। इसके बाद वो अपने क्लीनिक पे भी दो से टिन स्प्री देंगे। कारे क्रम में जादा से जादा लोग पहुँचकर निशुलक जाच शिविर का फायदा ले सकें। इसके लिए पूरी टीम ने अलग-अलग माध्यम से प्रचार भी किया जिसके फलसरूर तीन सो से जादा लोगों ने आज रोहिनी में स्वास्ते जाच कराई। सभी तरह की जानकारियों के लिए सबस्क्राइब जरूर करें सीधी नजर टीवी। कारे करमें जादा से जादा लोगों होगा।